तो हेलो वाइस वेलकम बैक तो माई न्यू व्लॉग मेरा नावन राक सेंगर आप सभी मेरे कुछ जानते हैं अगर नहीं जानते तो प्रेस्टा सब्सक्राइब बटन आप सभी मेरे कुछ जान जग तो वाइस टाइम हो रहा है यह लगता है डाउन है यह अपना नौबच के 45.45 मिनिट के आसबारP रात के नौबच के 45 मिनिट हो रहा है और o 20 mm और रात में देख रहते हैं कितना दिल हो रहा है गाड़ी में दोह आक है अपनी सही तैयार खड़ी कर दी है और यहां यह यहीं चल लिए अभार को हमें कमरे में बंद करके जाएंगे सुब्ब्र को खोलेगा वह बस और साम को रुसकी कि एसी पूरे दिन हम चलती रहने छोड़ देंगे और अपनी गाड़ी दोधा के बल्गु साफ परके मैंने खड़ी करती है अब निकलेंगे या से तो है इस गाड़ी की डिक्की हो चालिया समान से जूता कहा जाएंगे इसमें उपर को रखो थैले के ऊपर को थैले के ऊपर पूर सुहरी बल्टी हुई है यह जा रही कुछ के एस चला के ले जा रहा है टपा बनके इसका पूरी गाड़ी खता में आगे से भी पीचे से भी जा वाई खतन नाक वाली मार रखी है तो भी चल लिए अपने पैरों से और गाइस हमने मुरादावाद कर दिया है और हमें जो टाइम लगना वाला है तस गंटे कुछ हम सुबह दस बजे के लमसम पहुंचेंगे अगर कहीं भी हम ना रुखें तो और वो स्पीट के उपर डेपेंड करता है जब गाड़ी की स्पीट अप देखते हैं क्या है नहीं तो यह अपना टीम हुआ चुका है अब निकल ल हमें जाम काफी टाइम साम इसमें चल लाएं और हमें घर से निकले हुए एक घंटा हो चुका है पूरा और हम गजरॉला के आसपास हैं और पर ट्रापिक में हमारा टाइम बेश्ट हो गया 10-17 मिनट और चल लाएं चलो लाइन हलके हलके चल लिए तीनों लाइन अपनी बं के हाने मना चुका है वा हुलती का बहाने मना रख दा ट्रहरा था और और अब काड़ी से जयरा अा अराएं महस करो अ हब ल BIG आगे लएंच शुर्षालले बोरो है अगई अगे चल एक आ चलते हैं अगे तो यह फाइनली मैंना गाडी का अट्र अब देखतें कितने कहां का देती अब टो गाड़ी जीरो किया है दो चलिए तो बाइस पूंट बन का माइले जा रहा है कितना नहीं आता बीस तक को एठार है उन्नेश बीस के लम सम देगी इतना भी देगी है क्योंकि हमारी जो ड्राइब रहने वाली है वो सारी हाइवे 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 है पुरा हम हाइवे चलेंगे देखते हैं क्या माइलेज मिलता है क्या नहीं है अभी तो अब इस पॉइंट टू यह अभी ऐसी आ रहा है थोड़ी कम से कम पचास साट किलोमेटर में कंपर्म हो जाएगा कितना माइले निकालेगी गाड़ी कमपनी न दे रही पच्छिस का तो गाड़ी क्या देगी रोडों की कंडिशन बहुत ज्याद है खतरनाक हो गई है बिल्कुल मक्षन रोड हो गई है है फाइनली हमारी जर्नी का पहला टोल टेक्स आ चुका है और पता नहीं कितने आएंगे कोई गिंती नहीं है अब गाने हम सुनने हैं पुराने-पुराने क्या चोटा आती इससे ब्लोगिंग करता है इसमें बैट जाता उपर अधिया यह सब कोटा जा रहा है इसमें कोटा कोटा अधिक्सिक घरवान जा रहा है यह सब बहात लेकर हैं बहात लेकर जा रहा है यह जड़ो बढ़ो नारा करेंगे अवे तुम सब आ गये माक्स कोई न लाया है ना तो सभी है मेरे पर भी है क्या लेचलों कि अलवाइस कट चुके हैं पैसे यह पैसे किसे कट गए ऐस फाइनली हम कड़ पहुंच चुके हैं कई सतापदियों के बाद और बाइस अगे काड़ी घड़ी है रहे बस वह कितनी बड़ा लग रही है सिटी है अलकिसी यहां पर में वीड भी काफी है यार क् कल सोमती मावस की वह इस भाई भीड खतनाक वाली भीड हो रही है नीचे देख रहे हो नहां रहे हैं पबलेक एक रूट चड़ा दो एक रुप्य अगा हो दो और हम चले जा रहे हैं यहां से को कई सतापदियों के बाद जाम मैं से निकलने के बाद हम यहां पहुंचे हैं बार है बचके 15 मिनट अब तो निकल गई गंगा जी अब क्या निकाल लेगे हो और कपकी निकल गई है कि जैए यह बहुत तेज वाला बास भूम आ रहा है कंट्रोल से बाहर हो गया अब तो है वह यह चला ले रहे बहुत तकड़ा लंबा जाम है बहुत चाम है बहुत जा अगल लए है यहां क्या जिसा इतर भी देख रहे हूँ आप कितना बहां कर ब्राग हुआ है हमारी साइट भी और पीछे की तरफ इतना ही जाम ता और इधर भी बहुत जाम तर निकल है तो आया राम जाह हमारी जर्णी का चलो ही कि निकालते हैं यहां से और चलते हैं आगे की और हमें तो आज जाम ही जाम हर 10 km के जाम होगी हमने कितने इसक्टेंस कवर किया है 75 और 35 सो 110 10 किलोमेटर के आसपास हमने कवर कर चुके हैं और हमारी गाड़ी माईलीज इस टाइम दे रही है 17.6 का अभी तो दे रही थी अठारे के आसपास दे रही थी बट जाम में यह कम हो गया है और नितिन और ममी दोनों सो रहे हैं अराम से टाइम हो रहा है अपना एक बजने वाल एक नमर जाना है बहुत ते जा रही है जाम लग गया मैं असल चलत तोड़ी ओर आगे लिया हम और जभी जाम लग गया गजरॉला से आ रही है और हम दिली पहुंचने वाले हैं कि फोड़ा बाद इस टेंस बचाओ और मामा रैड बूल पी ए जा रहा है रहा है रैड बू तो हमने थोड़ी से समान ले लिये थे जिसमें बड़े आई है और नितिंत अपना सो रहा है मांक सुक्स लगा के जब सो रहा है और यह अपने स्टिंग पी जा रही है तो गाइस फाइनली हमें सेकंड थर्ड सौरी थर्ड टोल टेक्स आ चुपा है हमारे एपिसोड बन का तो गाड़ी भी थोड़ी प्रॉब्लम सी कर रही है हलकी हलकी भी इसमें यार मैंने सर्विस नहीं करा है इसकी बड़ तीस हजार पर सर्विस होनी थी बड़ अभी तो यह 28000 कुछ किलोमेट्री चली हुई है फिर भी इसमें पहल सून का रहा था ओयल चेंज कराने के लिए अब रिक्वाइड आ रहा है ओयल चेंज रिक्वाइड देखो क्या होता है बात करते हैं पहुंचना तो है अगर मॉबिल खराब हो गया होगा तो भाहीं पी सर्विस करा देंगे रास्ते में जहां भी मिलागा पोट का पोट के एजंसी इसमी करवा देंगे चलो लेकर चल जान में लखा है बहुत ज़ादा आप देखते हैं क्या सजह मिलता है क्या नहीं तू मतलब दादरी वाला बाइपास हमें लेना है यहां से 7KM और उसके बाद सीधे बाई-पास होते बहार निकल जाएंगे अब आगे को आगे टाइम नहीं लगया क्योंकि हम आगे पोर ल तो यह अपनी धन्नों खड़ी हुई होग भाई गतर्नाक सी लग रही है यह और गाईस एक प्रोबलं भी आरी में आपको बताता का डाव प्रॉब्लिमस है और हिए उर मुझे जो ड़ नग रहे है वह घर लग रहे है कोई इसमें नुक्सान बगऴ процесс करना हो जाए यार नुकसान नहीं होना चाहिए मैं और बात कर रहूंगा सुबहां करके एदिंसी में और अभी हमारा जैपुर का जो डिश्टैंस हो तीन सो पच्छिस किलो मेटर बचा है तो अब देखो इस ब्लॉक को हम यहीं कर रहे हैं और यहां तक वीडियो देखने के आप सभी का धन्यवाद थैंक्यू सो मच अगर ब्लॉक पसंदा है प्लीज पीडियो लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और सब्सक्राइब करना ना बोलें पाई पाई पाई